इस्राइल और हमास की जंग के बीच इस्राइली डिफेंस फोर्सिस को बड़ी काम्याभी मिली है IDF के मताबिक उसने गाजा में हमास की सबसे बड़ी सुरम को खुज निकाला है हमास से जोज रही इस्राइली सेना का कहना है कि उन्होंने कंक्रेट और लोहे से बनी एक बड़ी सुरंग का पता लगाया है मुखे इस्राइली सैने प्रवक्ता लियर एड्मीरल डेनियल हगारी ने बताया कि सुरंग 4 किलो मेटर या 2.5 में लंबी है जो कभी हमास के शासन का केंडर थी लेकिन अब एक तबा युद्ध शेक्र बन गई है हगारी का कहना है कि इस्राइली सेना हमास की सुरंगों को धस्त किये बिना हमास को धस्त नहीं कर सकती सेकडों किलोमेटर के भूमिगत मारगो और बंकरों को नस्ट करना इसराईली सेना के आक्रमड के उद्देश्यों में से एक है सेना ने पत्रकारों को सुरंग दिखाई जो एरेज में चौकी से सरफ सौ मीटर दक्षिम में स्थेथ है एरेज क्रोसिंग उनिस थलों में से एक है जिस पर हमास ने 7 अक्टूबर को कमसा कर लिया था हमास के इस कमजे में 1200 इसराईली मारे गए थे और 240 लोगों को हमास ने बंधत बना लिया था बता दें की 7 अक्टूबर के हमले के बाद से इसराईली गाजा को खेल लिया है और फिलिस्तीनी क्षेत्र का अधिकान्श भाग पर बात कर दिया है गाजा स्वास सरदिकारियों के अनुसार लगभग 19,000 फिलिस्तीनी मारे गए हैं और हजारों लोग इसराईली हवाई हमलों के बलबे में तब ही हुए है